नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम आम के पौधे पर कलम करना सीखने वाले हैं। तो हमने इसके पहले जो जस्ट ब्राउनिश कलर के जो पत्ते रहते, उस पौधे पर हमने कलम किया था। अब हम देखिए इन पत्ते पूरे हरे हो चुके हैं, अब हम कलम करने वाले हैं। तो इस तरीके की देसी गुठली हो या हाइब्रिड गुठली, जो आपके पास पौधे अवेलेबल होंगे, आप उन पौधों पर कलम करिए। हो सके तो देसी गुठलियों का इस्तेमाल करें। तो इस पौधे पर देखिए हम चार उंगल ऊपर से हम कट करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ मोटा पोर्शन है, ऊपर का पतला भाग है, इसलिए हम चार उंगल गुठली के देखिए हमने कट दिया है। अब हम ब्लेड की हेल्प से या चक्कू की हेल्प से आपको कट करना है लगभग टू सेंटीमीटर के आसपास। तो बहुत ही आसान है, देखिए धीरे धीरे आपको करना है। यह देखिए हम बहुत ही आसानी से यहाँ कट कर रहे हैं, वर्टिकल कट बनाना है, इस तरीके से आपको भी करना है यहाँ। अब इसके बाद में आपको साइन सिलेक्शन करना है, जो कि कलम की लकड़ी कैसे चुने। यहाँ प्रीवियसली बहुत सारे वीडियोस हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे आपको यूट्यूब के, तो आप वहाँ पे जाके यहाँ वीडियो देखिए। तो यहाँ देखिए हमने वी शेप बना दिया है इस पर। अब आपको यहाँ वी शेप वाला भाग यहाँ पर रूट स्टॉक पर फिट कर देना है। देखिए हमने फिट कर दिया है और जीरो माइक्रोन की पॉलीथीन आपको इस्तेमाल करनी है बांधने के लिए। जैसे हम बांध रहे हैं ऐसे ही आपको यहाँ पॉलीथीन लपेटना है। कुछ लोग टेप का इस्तेमाल करते हैं, तो टेप उतनी मजबूत नहीं रहती। अगर आपको बहुत सारे पौधे तैयार करने हैं तो टेप की जगह पर पॉलीथीन का इस्तेमाल करें। हमारे कुछ सब्सक्राइबर हमसे रिजल्ट वीडियो अपलोड करने के लिए बोल रहे हैं, तो मैं बताना चाहूँगा दो से तीन हफ्ते या एक महीना लग जाता है अंकुरन होने के लिए, तब तक सायन हरी रहती है। तो हमने जो कलम किया इस पट, पट्टी के नीचे के भाग में से नए पौधे निकलते अंकुरन, तो उन अंकुरन को तोड़ते रहिए, नहीं तो आपने जो कलम की लकड़ी है वहाँ सूख जाती है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है। और यह कलम होने के बाद में इसे आपको पॉकेट में लगा देना है। जब भी आप पॉकेट में पौधे लगाएं तो उन्हें पानी भी बराबर देना चाहिए। अगर पानी नहीं देंगे तो वहाँ पौधे सूख के ख़राब हो जाएंगे। जब हम बहुत सारी कलम करते हैं उनमें से कुछ ही पौधे सक्सेस होते हैं। जैसे अगर हम दस पौधे करेंगे उनमें से होगा कि पाँच पौधे ही सक्सेस हो या तो दो भी हो सकते, क्योंकि यहाँ जो भी हम कलम कर रहे हैं यहाँ ओपन एटमॉस्फेयर में कर रहे हैं, टेम्परेचर हमारे हाथ में नहीं है। तो इसलिए करने की विधि यहाँ सेम है कलम करने की। और बरसात के सीज़न में ही आम के पौधे पर कलम किया जाता है। अभी जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक आप कलम कर, आपको कलम करने के बाद में इसे पॉलीथीन से झाँक देना है, नीचे में बांधना नहीं है आपको। अंकुरन होने के बाद इसे हटा दे।